हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GovtJobsGate में। दोस्तों आज मैं बात करने जा रहा हूँ सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की सीधी भर्ती के बारे में। भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी कि इसमें किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। दोस्तों इस भर्ती की नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको फ्री में सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप इस प्रकार किसी भी रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन मिस नहीं कर पाओगे जो इस चैनल के माध्यम से आपको शेयर की जाती है। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको इंडिया के हर क्षेत्र की, हर डिस्ट्रिक्ट की, हर स्टेट की सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले दी जाती है। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं आज की भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ते हैं। आज की भर्ती है दोस्तों सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो इस भर्ती के लिए 18 साल से 35 साल तथा 65 साल तक वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फीस की बात करें तो इस भर्ती में दोस्तों आपको किसी भी प्रकार की फीस का भुगतान नहीं करना। दोस्तों आप इस भर्ती के लिए आज की डेट से यानी कि 28 नवंबर 2021 से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट है यानी कि क्लोजिंग डेट है अप्लाई करने के लिए 10 दिसंबर 2021। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इस भर्ती में आपका बिना एग्जाम दिए हुए दोस्तों सिलेक्शन किया जाएगा। इसमें आपका केवल इंटरव्यू के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा। दोस्तों अप्लाई मोड की बात करें तो इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। इसके लिए एक फॉर्म दे रखा दोस्तों, एनेक्सर फॉर्म में एनेक्सर 4 है दोस्तों फॉर्म का नाम, इसका लिंक मैंने दे रखा है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें भर्ती हो रही है अटेंडर की तथा सब स्टाफ की और फैकल्टी की। दोस्तों इस भर्ती में क्वालिफिकेशन की बात करें तो जिन कैंडिडेट ने आठवीं पास कर रखा है वो अप्लाई कर सकते हैं अटेंडर की पोस्ट के लिए या सब स्टाफ की पोस्ट के लिए। और जिन्होंने दोस्तों एम एस डब्ल्यू कर रखा है या एम ए कर रखा है वो फैकल्टी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको किस प्रकार से अप्लाई करना है इसका डिटेल मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूँ। तो जी हाँ दोस्तों, पहला स्टेप है कि आपको लिंक दे रखा है दोस्तों मैंने एप्लीकेशन फॉर्म का, एनेक्सर फॉर्म 4 है दोस्तों। और इसमें दोस्तों आप पूरा भर के, पूरा फॉर्म भर के आप टॉप में आप अपना फोटोग्राफ लगा सकते हैं, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। फोटोग्राफ को दोस्तों अक्रॉस साइन कर लीजिएगा, आधा साइन आपका फॉर्म में आना चाहिए और आधा साइन आपका फोटोग्राफ पे आना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं इसका डिटेल भी मैं दोस्तों आपको बताने जा रहा हूँ। सारे जो भी आपकी डॉक्यूमेंट्स हैं सबकी फ़ोटो कॉपीज़ करा लीजिएगा और सब पे आप अपने सिग्नेचर कर लीजिएगा, यानी कि सेल्फ अटेस्ट कर लीजिएगा।
दोस्तों, पहला डॉक्यूमेंट है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन का सर्टिफिकेट, उसकी कॉपी होनी चाहिए। दूसरा होना चाहिए यदि आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है दोस्तों तो उसकी कॉपी लगा लीजिएगा। और उसके बाद आपको अपनी आइडेंटिटी कार्ड का कॉपी लगाना है। इसके लिए आप आधार कार्ड की कॉपी लगा सकते हैं या पैन कार्ड की कॉपी लगा सकते हैं। चौथा डॉक्यूमेंट है एड्रेस प्रूफ, इसके लिए दोस्तों आप आधार कार्ड की कॉपी भी लगा सकते हैं। पांचवा डॉक्यूमेंट है दोस्तों, यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसकी आप सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट्स दोस्तों आप एनवलप में डाल लीजिएगा और उसके बाद आप एनवलप को सुपरस्क्राइब कर लीजिएगा। उसमें बोल्ड लेटर्स में लिख लीजिएगा, बाहर में टॉप में लिख लीजिएगा कि application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं पोस्ट का नाम ज़रूर लिख लीजिएगा। दोस्तों, इस भर्ती के लोकेशन की बात करें तो ये नासिक यानी कि महाराष्ट्र की वैकेंसी है और कॉन्ट्रैक्ट की वैकेंसी दोस्तों, नेचर ऑफ जॉब है कॉन्ट्रैक्ट। इसके लिए दोस्तों वेबसाइट है H T T P S colon slash slash W W W dot central bank of India dot C O dot in पर जाके आप इसकी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं और इसके सारे लिंक दोस्तों मैंने दे रखे हैं। तो गाइज़ ये था सौ डिटेल इस भर्ती का। आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और दोस्तों इन केस आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन और अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।